अगर ये कहा जाए कि आपको पूरी जानकारी नहीं है तो क्या आप परफॉर्म कर पाएंगे? शायद आंसर ना हो, लेकिन कभी-कभी पूरी जानकारी ना होना ना एक्चुअली एक ब्लेसिंग की तरह होता है। उसी से रिलेटेड हमारा इडियम Ignorance is bliss. ये इडियम बहुत पहले यूज़ हुआ था और सबसे पहले इसे कॉइन किया गया था थॉमस ग्रे द्वारा in his 1768 Ode on a Distant Prospect of Eton College. लेकिन एक सिमिलर सा सेंटिमेंट पहले ही इस्तेमाल कर दिया गया था बाय प्यूबिलियस साइरस। इसका सिंपल सा मतलब है कि कभी-कभी अगर आपको जानकारी पूरी नहीं है तो वो आपको, आपके लिए एक ब्लेसिंग की तरह बन जाता है, आपके लिए एक वरदान की तरह बन जाता है। The only reason is that you are able to perform without any fear. अगर आपको नहीं पता है कि कल क्या होने वाला है तो आज को आप प्रॉपरली जीते हैं, अच्छे से जीते हैं। So you better off not knowing, या basically when you don't know much life is delightful because there is no fear, there is no restriction. अगर आपको ये पता हो कि आप किसी भी पल मर सकते हैं या किसी भी पल कुछ भी घटना घट सकती है, तो अभी जो पल चल रहा है उसको आप पूरी तरह नहीं जिएंगे। And this is how life is delightful because we don't know when we gonna die. Hindi में कहें तो अज्ञानता वरदान है। वरदान इसलिए है क्योंकि आज को हम भरपूर तरीके से जीते हैं, जो हमारे प्लान्स हैं हम वो बनाते हैं, हमारे ड्रीम्स जो हैं उन्हें देखते हैं, ये सोचे बगैर कि कल मर जाना है या ये ड्रीम पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि हम होप लगाते हैं, उम्मीद लगाते हैं कि कल एक बेहतर होगा, आज से बेहतर होगा और इसलिए हमारे ड्रीम्स अचीव हो जाएंगे या हमारे सपने पूरे हो जाएंगे। For example, ignorance is bliss, but not when it comes to your body. Go to a doctor and get a thorough checkup done. तो इग्नोरेंस वरदान तो है, लेकिन तब नहीं जब आपकी खुद की बॉडी की बात हो। तो जाओ डॉक्टर के पास और एक प्रॉपर चेकअप करवा के आओ। ऑब्वियसली अगर आपको सर में दर्द है या पेट में दर्द है और काफ़ी दिनों से है, तब आप इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते और आपको डॉक्टर के पास जाना ही चाहिए। Another example, children do anything and everything without the fear of failure. This is why they explore all the time. Ignorance is really a bliss. यानी बच्चों को ये नहीं पता होता कि फेलियर क्या है, यही वजह है कि वो हमेशा एक्सप्लोर करते रहते हैं। और किसी ने सच ही कहा है कि Ignorance is a bliss, यानी अज्ञानता वरदान है। तो जब हम बच्चों को देखते हैं वो हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हैं और ये नहीं सोचते कि हम गिर जाएंगे या चोट लग जाएगी या पता नहीं क्या होगा। यही वजह है कि वो हर पल को एंजॉय करते हैं क्योंकि उनको पता नहीं है। Ignorance is actually a bliss for them.
I would have been intimidated if I would have known that the judge was J.K. Rowling. Ignorance is surely a bliss. तो अगर मुझे पता होता कि जज J.K. Rowling है तो शायद मैं इंटिमिडेट हो जाती। सच में Ignorance is a bliss, यानी अज्ञानता वरदान है। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो please like, share and subscribe.